गर को संबालना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है और काम करते करते धीरे धीरे ना हमें चीजे समझ में आने लगती है धीरे धीरे घर की कई सारे problems का solutions भी हम निकालने लगते हैं और जब ये तरीके अच्छे लगते हैं तब ऐसा लगता है कि आप सब के साथ भी share करना चाहिए तो जो भी छोटी बड़ी चीजे मैं यूज करती हूँ अपने घर में जो hacks यूज करती हूँ वही आपके साथ share करोंगी जो actually मैं मुझे बहुत ज़्यादा useful लगी Hello, Namaste and Welcome Back Guys कुछ organizers ऐसे होते हैं जो देखने में भी अच्छे लगते हैं और storage के लिए भी काफी useful होते हैं तो इन basket को मैं kitchen में use कर रही हूँ 3 different sizes की ये basket हैं बहुत ही beautiful से basket हैं और काफी ज़्यादा इसमें space भी है तो आप इसमें कई सारी चीज़े store करके रख सकेंगे और अगर आप इसे openly रखेंगे तो भी ये बहुत अच्छे लगेंगे तो फिलहाल मैं ऐसे use कर रही हूँ अपने kitchen के towels को रखने के लिए और मैं towels को roll करके रख रही हूँ किसी भी organizer या फिर box या फिर basket में जब आप towels रखते हैं तो अगर आप roll करके रखेंगे न तो आप ज्यादा towels इसमें store कर पाएंगे तो ज्यादा space बन जाएगी और कई सारे आप towels एक साथ रख पाएंगे इसमें तो इसको मैं कुछ towels जो है वो openly रखूँगी क्योंकि daily कुछ न कुछ काम के लिए towels यूज में आते रहते हैं और उपर रहते हैं तो आप जल्दी से ले भी सकते हैं और ऐसे basket रखाई यूज करेंगे तो आपका counter top भी अच्छा दिखेगा हम सब की घर अलग-अलग होते हैं चीजे भी अलग-अलग रखते हैं हम अपने घर में अपने requirement के according तो मेरे पास काफी सारे packets पड़े थे जो adhesive hooks होते हैं अलग-अलग तरह के छोटे बड़े तो उनको मैंने ये छोटे वाले basket में रख दिया है जो medium size का basket है उसको मैं use करे हूँ चोटे-चोटे जो bottles होती है उनको store करने के लिए तो ये आप counter top पे भी रख सकते हैं या किसी अपने cabinet के अंदर रख सकते हैं कहीं भी रखेंगे ना ये जो baskets हैं ये काफी ज्यादा useful होते हैं आपको काफी काम में आएंगे कुछ चोटी-चोटी common problems हम हमेशा daily life में phase करते हैं जैसे कि हमारा wash basin जो है वो हमेशा पानी-पानी रहता है जब भी soap dispenser हम रखते हैं उसके नीचे पानी जम जाता है तो मैंने यहाँ पे एक चोटा सा plate यूज कर लिया है ये पुराना मेरा soap dish था उसका नीचे का जो portion रहता है वो ऐसे ही रखा हुआ था तो उसको मैंने यहाँ पे अपने wash basin में रख दिया है और उसके ओपर मैंने soap dispenser रखा हुआ है तो बिल्कुल भी अभी जित्ता भी पान तब भी हमारा जो बेस रहता है ना wash basin का या फिर bathroom का जहां भी कहीं आप रखते हैं जो surface रहता है वो हमेशे गीला हो जाता है तो यहाँ पे मैं एक चोटा सा ceramic का plate यूज कर रही हूँ और उस पे मैंने अपने जो face washer वो रख दिये है ये दिखिए चोटा सा मिटी का cup है मेरे पास और इसको मैं brush और toothpaste रखने के लिए यूज कर लूँगी तो जो wash basin का area है या फिर जो bathroom का surface है जहां कहीं भी हाम हम ये सारी चीजे रखते हैं तो वो भी clean लगेगा tidy लगेगा और गीला नहीं होगा एक biscuit का box है ये ऐसे बहुत सारे boxes आते है हमारे पस कभी चाय पती के boxes र इसको मैंने ना cover कर लिया एक printed plastic से आप चाहे तो इसे किसी भी paper से भी cover कर सकते हैं या फिर as it is use कर सकते हैं कुछ पुरानी bottles रखी थी मेरे पास उसको मैंने इसके अंदर डाल दिया है और देखे फिर चोटी मोटी चीजे रखने के लिए ये काफी useful हो जाता है आप इसको अ अगर हम रख ले जो अच्छे जो boxes होते हैं उनको आप रख सकते हैं और ऐसे जो कहली bottles रहती है उनको भी आप यूज कर सकते हैं पुराने socks है इनको भी आप यूटिलाइज कीजे अपने kitchen में और इसको मैंने एक पुरानी bottle को cover करने के लिए यूज कर लिया है इसको बस जो जिसके handles तूट जाते हैं वो भी आप यहां पी यूज कर सकते हैं तो यह जो organizers रहते हैं यह चोटी-छोटी चीजे स्टोर करने के लिए organized रखने के लिए काफी काम में आते हैं जैसे spoons रख दिये और आप इसे अपने dining table पे भी रख सकते हैं spoons fork हमेशे काम में आते हैं तो हम इने fold करके ऐसी जो plastic seal करने के clips आती है उसमें रख देते हैं लेकिन यह जो clips होती है यह बहुत अच्छे से इसको tightly बन नहीं करती है थोड़ा बहुत gap रह जाता है और अगर आपने एकदम से यह सारी चीजे consume नहीं करी है तो यह इसमें थोड़ा moisture जाने का डर होता है फिर आप जैसे clips से बन करते हैं बिल्कुल clips से इसको ऐसे fold करके बन कर लीजे अब बिल्कुल भी इसमें हवा नहीं जाएगी moisture नहीं जाएगा और चीजें लंबे समय तक खराब नहीं होगी बाकी बरतनों के stickers निकाला मैंने आपको दिखाया था अपने वीडियोस में उसको गरम करके से कोई भी बाउल है प्लेट है स्टील के तो इनको आप थोड़ा सा गरम कर लीजे और आराम से इसके stickers निकल जाते हैं लेकिन जो कुकर होता है उसको उसके stickers निकालने में थोड़ा सा दिफिकल्टी होती है और जो stickyness रहता न वो निकलना नीची है तो जब भी आप कुकर यूज करते हैं उसे अच्छे सक गरम होने दीजे और फिर ये stickers को खीच के निकाल दीजे कोई stain नहीं रहेगा बिल्कुल भी चिपचिपाहट नहीं रहेगी इसकी और ये आराम से easily निक इन दोनों ही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैंने चोटा सा प्लास्टिक का कंटेनर लिया है उसके लिट पे मैंने काफी सारे होल्स कर लिया है होल्स को थोड़ा साना बड़े ही रखे तो जो हम चीजे इसके अंदर डालेंगे उसकी अच्छे से खुच्बू बाहर मक्या आती है और अगर स्मेल से परिशान है तो इसे अंडर सिंक रख दीजे या फिर जहां भी आप अपने डस्ट बिन को रखते हैं उसके बिलकुर कॉर्नर में रख दीजे या फिर सिंक के पास रख दीजे तो आपका जो किचिन है उसमें बिलकुल भी स्मेल नहीं गहां बिलकुल भी जगा नहीं हो रही थी लेकिन घर में कहीं नहीं ऐसे वाले ओर्गनाइजर यूज में आहीं जाते हैं जरूरी नहीं है कि आप इसे किचन में ही यूज करें तो मैंने इसे यहां लिविंग रूम में रख दिया है और इसमें मैं सारी स्टोरी बुक्स का काफी रीडिंग करती है तो ये सारी स्टोरी बुक्स मैंने यहां पर रग दी है तो ये बुक्स भी और्गनाइज रहेंगी और ये जो और्गनाइजर ऐसे ही पढ़ा था मुझे लग रहा था कि मेरे पैसे भी बरबाद हो गया इसको लेकर तो वो भी यूटिलाइज हो गया तो कुछ और्गनाइजर ऐसे होते हैं जो हमें लगता है कि शायद किचन में अब इसका यूज नहीं है तो आप उसे किसी दूसरे रूम में भी यूज मिला सकते हैं तो देखे इसमें सारी के सारी बुक्स आ गई हैं और काफी बड़ा सा और्गनाइजर था बड़े-बड आपको पूरा एक बॉक्स में एक साथ ही मिलेंगे सारे के सारे सेट और यह काफी यूज फुल है स्टीमर के लिए या फिर आप एर फायर में भी यूज कर सकते हैं और केक पेकिंग के लिए भी ये पॉफेक्ट है और यूनि रैप और ओड़ी इको बेक आप आप आप उचाते हैं एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं तो इनको स्टोर करने के लिए आप कोई भी एक खाली सा बॉक्स ले लीजिए जैसे मैं यहां पर यूज कर रही हूं अपने क्रीम का एक बॉक्स क्रीम के बॉक्स बहुत ही अच्छे रहते हैं काफी यूसफुल रहते इसको हम यूस करूंगी इसको मैं ऊच्य से वॉश कर लिया है और कोई भी चीज स्टोर करने के माप इन बॉक्स जिसको तो बस आप इसमें अच्छे से इसको वाश कर लीजिए और आप चाहे तो इसके नीचे एक पेपर नाइपकन भी बिचा सकते हैं तो मैंने पेपर नाइपकन नहीं बिचाया है बस आप इसमें इसको डाल दीजिए और ये काफी अच्छा स्टोरेज बॉक्स बन जाएगा सभ अच्छे से रहेंगे तो इस तरह से आप अपने जित्ते भी रबर बैंड से उनको अच्छे से और गनाइज करके रख सकते हैं और यह यहां वहां मिस्प्लेस नहीं होंगे और खराब भी नहीं होंगे आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर ज़रू कीज़ेगा थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग